हेलो स्टूडेंट, मैं ज्योत्सना सिंह अपने चैनल प्योर पढ़ाई INSTITUTE में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में चैप्टर 8 trigonometry का exercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व करके दिखाऊंगी, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिए, एंड तक देखिए ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे या आपको कुछ सीखने मिले तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और अपना फीडबैक कमेंट के थ्रू जरूर दीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11, ट्रू और फॉल्स, जस्टिफाई और आंसर। तो पहले देखना है कि स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है, बाद में उसको जस्टिफाई भी करना है। तो चलते स्टार्ट करते हैं पहला question, the value of tan A is always less than 1। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जो टेन ए होता है उसकी जो वैल्यू होती है हमेशा 1 से लेस होती है। तो ये इसका आंसर ट्रू है कि फॉल्स है, उससे करने से पहले चलिए मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश करती हूँ। तो चलते पहले एक मैं राइट एंगल triangle अस्यूम करती हूँ, ध्यान से देखिए। ए बी सी मैंने एंगल एज्यूम कर लिया। अब देखिए समझ मैंने एक वैल्यू लेती हूँ, ए फाइव है, ए फोर है और थ्री है, क्लियर। और मैं एक और triangle अज्यूम करती हूँ सेम यही, ए बी और सी। यहाँ पर हाइपो तो 5 रहने वाला है और समझिए यहाँ पर 3 और यहाँ पे 4 है, क्लियर। तो मुझे क्या बोला है, टेन ए बोला है, तो मैं क्या करती हूँ दोनों कंडीशन में टेन ए की वैल्यू फाइंड करती हूँ, टेन ए की वैल्यू फाइंड करती हूँ। तो ए है तो ये अपोजिट हो गया, इस एंगल से अपोजिट हो गया, ये तो हाइपोटेनस हो गया और ये हमारा क्या हो गया, एडजेसेंट हो गया। और इस ए के लिए क्या हो गया, ये अपोजिट हो गया, ये एडजेसेंट हो गया और ये हाइपोटेनस हो गया, क्लियर। अब टेन ए फाइंड करते हैं दोनों केस के लिए। तो पहले इस केस के देखते हैं टेन ए। अब देखिए टेन क्या होता है, टेन होता है O by A, O by A, O by A. अब देखिए इसमें ओ कितना है हमारा 3, एडजेसेंट कितना है देखिए 4, तो थ्री बाई फोर हो गया, क्लियर। अब इस केस के लिए फाइंड करते हैं हम टेन ए की वैल्यू। टेन ए की क्या होता है, ओ बाई ए होता है। देखिए ओ क्या हमारा 4 और ये कितना है 3, फोर बाई थ्री। तो देखिए इस केस के हमारा थ्री बाई फोर आया और इस केस के कितना आया, फोर बाई थ्री आया। तो देखिए फोर बाई थ्री क्या है, वन से तो वन से तो ग्रेटर है, फोर बाई थ्री क्या है, वन से ग्रेटर है क्योंकि न्यूमरेटर बड़ा है। और जो थ्री बाई फोर क्या है देखिए ये वन से क्या है, लेस है, वन से लेस है। अब दिख रहा है और यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोला है कि ऑलवेज लेस देन 1। तो देखिए ऑलवेज लेस देन तो होगा नहीं, क्योंकि देखिए इस कंडीशन में तो 1 से मोर आ रहा है ना। तो क्लियर हुआ आपको कि जो टेन की वैल्यू होती है वो ऑलवेज 1 से लेस नहीं होती है, वो 1 से मोर भी हो सकती है, क्लियर। तो ये हमारा क्वेश्चन 1 क्या है, फॉल्स है। क्या है, फॉल्स है। तो हम, हम फॉल्स लिख देते हैं। अब जस्टिफाई क्या करेंगे, जस्टिफिकेशन लिखेंगे। सिंस टेन ए क्या होता है, टेन ए क्या होता है, ये अपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो होता है। Tan A equal to opposite side to the adjacent side and it is not necessary, it is not necessary that opposite side, opposite side is always greater than adjacent side. Question number 2, clear? Sec A equal to twelve by five for some value of angle A. बोला सेक ए की वैल्यू ट्वेल्व बाय फाइव हो सकती है किसी एक एंगल ए के लिए। तो चलते हैं पहले देखते हैं कि सेक होता क्या है। तो आपको पता है सेक क्या होता है। देखिए सेक होता है एच अपॉन ए। सेक क्या होता है? सेक होता है हमारा एच हाइपोटेनस अपॉन एडजेसेंट। अब एक triangle में आपको बना कर दिखाती हूँ। एक राइट एंगल triangle मैंने लिया, ये समझिए हाइपोटेनस हो गया और एंगल ए समझिए हो गया, तो ये अपोजिट हो गया और एडजेसेंट हो गया। और आपको पता है, क्या पता है कि जो हाइपोटेनस होता है वो राइट एंगल triangle में सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है। क्या होती है? सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है। इसका मतलब वो अपोजिट से भी बड़ा होगा और एडजेसेंट से भी बड़ा होगा। तो से क्या हो गया हमारा हाइपोटेनस एडजेसेंट हो गया, तो मतलब ऊपर लॉन्गेस्ट मतलब ऊपर बिगर नंबर आएगा कभी भी, और एडजेसेंट मतलब कि उससे छोटा नंबर आएगा। और यहाँ पर देखिए ऑलरेडी ऊपर बिगर नंबर ट्वेल्व दिया है, नीचे फाइव दिया है, ट्वेल्व बाय फाइव दिया है, मतलब स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। ऊपर बिग, अगर बाय चांस यहाँ पर फाइव बाय ट्वेल्व देता, फाइव बाय ट्वेल्व होता तो ये फॉल्स होता। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है हाइपोटेनस, और हाइपोटेनस क्या होता है सबसे लॉन्गेस्ट होता है, मतलब बिगर साइड होता है। और यहाँ पर देखिए बिगर नीचे दिया है, मतलब ये फॉल्स होता, ये ट्रू हो गया। अब जस्टिफिकेशन में क्या लिखेंगे, लिखेंगे सिंस सेक क्या होता है, सेक होता है hypotenuse, hypotenuse to the adjacent side, adjacent side, and we know that, and we know that hypotenuse, hypotenuse is always greater than other two sides of a triangle.
Question number 3 देखते हैं।
Cos A is the abbreviation used for the cosecant of angle A. ये तो आपको क्लियर नज़र आ रहा है कि क्या है, स्टेटमेंट फॉल्स है। क्या है, फॉल्स है। क्यों? क्योंकि आपको पता ही है जो कॉस ए होता है किसका शॉर्ट फॉर्म है, कोसाइन का शॉर्ट फॉर्म है, और जो कोसेकेंट है उसका क्या होता है, कॉसेक होता है। तो क्या स्टेटमेंट फॉल्स है, तो लिखते हैं फॉल्स, फॉल्स हो गया। और जस्टिफिकेशन क्या लिखेंगे, because cos A is the abbreviation used for what, cosine, इसी तरह देखिए question four, cot A is, cot A is the product of cot and A, cot and A. देखिए कॉट ए एक सिंगल वर्ड है, ये क्या है, सिंगल वर्ड है, ए कॉट और ए का प्रोडक्ट नहीं है। क्लियर? तो क्या लिखेंगे, ए फॉल्स है। क्या है, फॉल्स है। रीजन क्या आएगा, because cot A is the single word, single word, it is not the product of cot and A. Last question, question number five, sine theta equal to four by three for some angle of theta. बोल रहा है साइन थीटा की वैल्यू फोर बाई थ्री हो सकता है। तो पहले देखते हैं साइन थीटा होता क्या है। तो आपको पता है साइन थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है ओ बाई एच। क्या होता है साइन थीटा, क्या होता है, ओ मतलब अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, हाइपोटेनस। और आपको पता है कि हाइपोटेनस क्या होता है, लॉन्गेस्ट होता है। हाइपोटेनस क्या होता है, लॉन्गेस्ट होता है। इसका मतलब साइन की किसी भी वैल्यू में नीचे का वैल्यू क्या होता है, बिगर होना चाहिए, ऊपर से बिगर होना चाहिए, क्योंकि हाइपोटेनस नीचे है। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर देखिए साइन थीटा क्या दिया गया है, साइन थीटा क्या दिया गया है, फोर बाय थ्री दिया गया है। यहाँ पर देखिए ऊपर की वैल्यू बिगर है, ऊपर की वैल्यू बिगर है, जबकि बिगर कहाँ होना चाहिए, नीचे होना चाहिए, क्योंकि नीचे क्या होगा, हाइपोटेनस होगा। और हाइपोटेनस क्या होता है, सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है, इसलिए क्या स्टेटमेंट फॉल्स है, क्या है, फॉल्स है। तो क्या लिखेंगे, ये हमारा फॉल्स हो गया। क्यों, बिकॉज सिंस जो साइन थीटा क्या होता है, साइन थीटा क्या होता है, sine theta opposite side, opposite side to the hypotenuse होता है, हाइपोटेनस होता है। And we know that, and we know that hypotenuse is longest side of the.
तो यहाँ पर हमारा ये वीडियो फिनिश होता है।
triangle.
तो मिलते हैं trigonometry के नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep practicing, keep hard working. Thank you.